नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education Hub में। रेगुलरली हम डिस्कस करते हैं Tally से रिलेटेड एंड अकाउंट से रिलेटेड। मैं आपको टॉपिक्स बताती हूँ, कुछ सिखाती हूँ Tally से रिलेटेड एंड अकाउंट से रिलेटेड। बट आज के वीडियो में मैं कुछ सिखाने वाली नहीं हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको अवेयर करना चाहती हूँ, कुछ शेयर करना चाहती हूँ। जैसा कि आप सभी लोग को पता है, जो करेंट सिचुएशन चल रहा है corona का, उसके वजह से मैंने सोचा कि आज का जो वीडियो है कुछ शेयर करना चाहिए, आप सभी लोग को अवेयर करना चाहिए, क्योंकि आप सभी लोग काफ़ी मंथ से, काफ़ी टाइम से मेरे साथ जुड़े हुए हैं। तो मैं आप लोग के साथ कुछ शेयर करना चाह रही थी। I know कि सब कुछ आप लोग को पता है, बट फिर भी आ, मुझे ऐसा लगता है कि this is my responsibility to aware all of you, as because you people are very close to me, so that's why I am sharing all the things to you. तो देखिए, जो corona का सिचुएशन करेंट में चल रहा है, आप सभी लोग को पता होगा, आप सभी लोग डेली बेसिस पे न्यूज़ भी देखते होंगे। तो देखिए, न्यूज़ में आपको दिखाता है कि जो हॉस्पिटल्स के कंडीशंस है काफ़ी क्रिटिकल्स हैं, हॉस्पिटल्स में कितनी शॉर्टेजेस हो गई हैं ऑक्सीजन की, बेड्स की, और जो डॉक्टर्स हैं वो भी प्रॉपरली ट्रीटमेंट नहीं दे रहे हैं पेशेंट को जैसा कि ट्रीटमेंट उनको चाहिए। तो जब हम न्यूज़ में देखते हैं तो काफ़ी डर जाते हैं इन सारे न्यूज़ को देखकर कि क्या जो करेंट में सिचुएशन चल रही है, कितनी ज़्यादा सिचुएशन ख़राब है। तो मैं आप सभी लोग से ये रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप सभी लोग अपना ख्याल रखिए। सबसे पहले आपको अपना ख्याल रखना है। अगर आप स्वस्थ रहेंगे, अगर आप हेल्दी रहेंगे, तभी आप अपने फैमिली मेम्बर का ख्याल रख सकते हैं, केयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप ये डिसाइड कीजिए कि आपको अपना केयर करना है, आप स्वस्थ रहेंगे तभी आप एबल हो पाएंगे अपने फैमिली की केयर करने के लिए। तो देखिए, जो आप फूड लेते हैं, हेल्दी फूड लीजिए डेली बेसिस पे, टू और थ्री टाइम्स अगर पॉसिबल है, मॉर्निंग में, आफ्टरनून में एंड इवनिंग में आप काढ़ा लीजिए। देखिए, काढ़ा लेने से क्या होता है आप सभी लोग को पता है, फिर भी मैं बता देती हूँ। काढ़ा लेने से हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो बूस्टअप होता है, हमारी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो बढ़ती है। अगर हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा तो कोई भी बीमारी हमारे पर अटैक नहीं कर सकती, अगर आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है। तो अगर आप काढ़ा लेते हैं, काढ़े से बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। आप सभी को पता है कि काढ़ा कैसे बनाया जाता है, तो आप काढ़ा बना के खुद भी पीजिए एंड फैमिली में सभी को दीजिए। एंड जो फूड है वो थोड़ा सा आप हेल्दी खाइए। इस टाइम थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा केयर करने की ज़रूरत है, खुद की भी एंड अपने फैमिली की भी। ऑल ओवर इंडिया ही नहीं, पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में corona का क्या सिचुएशन है आप सभी लोग को पता है। आप सभी लोग न्यूज़ देखते होंगे, आप सभी लोग को पता है, एवरीबॉडी अवेयर अबाउट corona कि क्या कंडीशंस चल रहे हैं, आप सभी लोग को पता है। हॉस्पिटल्स पे देखिए कितने जो शॉर्टेजेस चल रहे हैं ऑक्सीजन के, बेड्स के, बहुत ज़्यादा ख़राब कंडीशन है। पेशेंट को जो डॉक्टर है प्रॉपरली ट्रीटमेंट नहीं दे पा रहे हैं, सारी फैसिलिटीज़ है वो प्रॉपरली नहीं मिल पा रही है। एंड इसमें किसी का मिस्टेक्स हम नहीं दे सकते हैं क्योंकि जो देखिए डिमांड काफ़ी ज़्यादा है एंड इतने ज़्यादा डिमांड होने की वजह से सारी जो कंडीशन है वो फुलफ़िल नहीं हो पा रही है, जो भी रिक्वायरमेंट है वो फुलफ़िल नहीं हो पा रही है। मेडिसिन से लेके ऑक्सीजन से लेके सारी चीज़ की शॉर्टेजेस हो रही है। तो अगर हम अपना ख्याल रखेंगे तो हम इस बीमारी से बच सकते हैं, खुद को भी बचा सकते हैं एंड पूरी फैमिली को भी बचा सकते हैं। तो आपको हेल्दी फूड लेना है, काढ़ा दो तीन बार लेना है and exercise at least daily आप थर्टी मिनट्स कर सकते हैं तो वेल एंड गुड है फॉर ऑल ऑफ यू। अगर आप ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं कर सकते, ओनली फॉर टेन मिनट्स आप एक्सरसाइज कीजिए। अपने पूरे बॉडी को फ्लेक्सिबल करने के लिए हमें एक्सरसाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो आपको एक्सरसाइज करनी चाहिए। एंड देखिए लॉकडाउन चल रहा है, आपको पता है कि किस किस स्टेट में लॉकडाउन चल रहा है। So I am living in Delhi, तो दिल्ली में जो सेवन डेज़ का लॉकडाउन चल रहा है and it will be close twenty six of April, जो लॉकडाउन है वो ख़त्म हो जाएगा। एंड उसके बाद पता नहीं जो लॉकडाउन है वो एक्सटेंड होने वाला है या फिर ये क्लोज़ हो जाएगा। सो, आप सभी लोग को अपना ख्याल रखना है, अपने फैमिली का भी ख्याल रखना है, घर पे रहिए। एंड अगर आप और कुछ सीखना चाहते हैं, लर्न करना चाहते हैं, अकाउंट से रिलेटेड चीज़ें लर्न करना चाहते हैं, देखिए जब हम घर पे रहते हैं तो हम फ्री होते हैं, तो हमें क्या करना है, अगर हम फ्री हैं तो अपने टाइम को आप यूटिलाइज़ कीजिए। अगर आप फ्री हैं तो सिर्फ सो के या फिर टीवीज़ मूवीज़ देख के अपना टाइम पास मत कीजिए। आपके पास फ्री टाइम है तो इस फ्री टाइम को आप यूटिलाइज़ कीजिए। आप कुछ भी सीखना चाहते हैं उससे रिलेटेड वीडियोस वॉच कीजिए। किसी भी फील्ड में अगर आप कोई भी करियर बिल्डअप करना चाहते हैं, कुछ भी सीखना चाहते हैं तो उससे रिलेटेड आप वीडियोस देखिए। आपका जो वर्क है एंड जो वर्किंग स्किल है उसको आप इम्प्रूव कीजिए। जिस भी फील्ड में आप अपना करियर बिल्डअप करना चाहते हैं उससे रिलेटेड आप डेली वीडियोस वॉच कीजिए, बुक्स रीडिंग कीजिए। अगर आप अकाउंट से रिलेटेड वर्क करना चाहते हैं या फिर अकाउंट से रिलेटेड जो है वो सारी चीज़ें सीखना चाहते हैं तो आप मेरे वीडियोस को वॉच कर सकते हैं, मेरे वीडियो को सर्च कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education Hub. मेरे वीडियो को सर्च कीजिए, मेरे चैनल को सर्च कीजिए एंड आप सारे वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। मैं जो वीडियोस है ईजी लैंग्वेज में बनाती हूँ सो that आपको ईजिली समझ सके। जो भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस बनाती हूँ मैं ईजी लैंग्वेज बनाती हूँ सो that easily आप रिलेट कर पाएंगे उस टॉपिक को। एंड डेफिनेटली उस टॉपिक को अगर आप देखेंगे तो आप डेफिनेटली अंडरस्टैंड कर पाएंगे एंड उससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स आप अगेन फेस नहीं कर पाएंगे। तो एक छोटा सा शॉर्ट वीडियो था जिसमें कि मैं अवेयर करना चाह रही थी आप सभी लोग को कि देखिए प्रॉब्लम है इस टाइम जो कंडीशन चल रही है, जो सरकमटेंसेस हैं वो किसी के हैंड में नहीं है।
देखिए, corona ऐसा है कि किसको हो जा रहा है पता नहीं चल रहा है। एंड कुछ बेसिक्स precautions हैं जो आप सभी लोग को फॉलो करने चाहिए। अगर आप बाहर जा रहे हैं तो डेफिनेटली आपको मास्क जो है बियर करना चाहिए। अगर आपके पास मास्क नहीं है तो एक गमछा या फिर एक कोई भी आप कॉटन का छोटा सा क्लोथ रख सकते हैं एंड उससे आप अपने फेस को कवर कर सकते हैं। सैनिटाइज़र रखिए जब भी आप बाहर से आते हैं, या फिर टाइम टू टाइम अपने हैंड को सैनिटाइज़ कीजिए। सैनिटाइज़ भी कर सकते हैं आप, अपने हैंड को वॉश भी कर सकते हैं, सोप से भी वॉश कर सकते हैं। तो ये सारे छोटे-छोटे जो precautions हैं डेफिनेटली आप सभी लोग को इन सारी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करने चाहिए। तो अभी क्या कंडीशंस चल रहे हैं आप सभी लोग को पता है, तो इस कंडीशन में पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना ख्याल रखिए, फैमिली का ख्याल रखिए। अगर देखिए भगवान ना करे अगर आपके साथ कोई ऐसा कोइंसिडेंस हो जाता है, आपके फैमिली में कोई पॉजिटिव निकल आता है, corona का जो है पेशेंट पॉजिटिव निकल आ जाता है और उनके साथ कोई इंसिडेंस हो जाता है, तो उसमें देखिए पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर कुछ हो गया, अगर कुछ बुरा हो गया तो हम उसमें कुछ नहीं कर सकते, because हमारे हैंड में वो चीज़ नहीं थी। बट जो हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं, जो लोग हैं, उनकी केयर हमें करनी है। तो जो हो चुका है, देखिए कुछ अगर बुरा हो जाता है तो उसमें हम कुछ भी इम्प्रूव नहीं कर सकते, बट जो हमारे साथ और भी लोग हैं उनका हमें केयर करना है। एंड जो हो चुका है उसको तो हम चेंज नहीं कर सकते, बट जो लोग हमारे साथ हैं उनकी तो हम केयर कर सकते हैं, उनको तो इन सारी चीज़ों से बचा सकते हैं, सेव कर सकते हैं। तो ये छोटा सा एक मैसेज था कि टाइम डिफ़िकल्ट है, बट आप सभी लोग को घबराना नहीं है। मुझे भी, मैं भी खुद को स्ट्रॉन्ग रख रही हूँ, आप भी अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखिएगा, अपने फैमिली का, एंड हो सके तो अपने अराउंड पीपल का भी आप ख्याल रखिए। एंड जितनी पॉसिबल हो सके अगर आप कैपेबल हैं किसी की हेल्प करने में थ्रू फाइनेंशियली, तो प्लीज़ आप उनकी हेल्प कीजिए। कुछ लोग हैं जिनके साथ फाइनेंशियली प्रॉब्लम चल रही है, अगर आप कैपेबल हैं फाइनेंशियली हेल्प कर सकते हैं किसी को, अगर फूड के थ्रू या फिर किसी को आप राशन के थ्रू, किसी भी थ्रू अगर आप हेल्प कर सकते हैं, कैपेबल हैं हेल्प करने में। I wish ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। एंड जो मैसेज मैं आप सभी लोग को देना चाहती हूँ वो मैसेज आप सभी लोग समझ गए होंगे। Thank you and keep watching my videos.